नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं सलमान खान की नई फिल्म Antim The Final Truth का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करने जा रहा हूं। सो अगर आपको ये मूवी एक्सप्लेनेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि मुझे ऐसे ही मोटिवेशन मिलती रहे और मैं आप लोगों के लिए और अच्छी से अच्छी वीडियोस बनाता रहूं। मूवी की स्टार्टिंग में हमें राहुल और उसके पूरे परिवार को दिखाया जाता है जो कि अपना गांव हमेशा के लिए छोड़कर पूना जा रहे होते हैं, क्योंकि वहां की सब्जी मंडी में राहुल के फादर दत्ता पहलवान को हमाली की नौकरी लग गई होती है। दरअसल दत्ता पहलवान और उनका पूरा परिवार जिस गांव में रह रहा होता है वहां सिंधे नाम के आदमी का बोलबाला चलता है और उसी सिंधे के वहां दत्ता पहलवान चौकीदारी किया करते थे। पर एक दिन गेट खोलते टाइम दत्ता पहलवान से सिंधे की गाड़ी पे स्क्रैच लग जाती है, जिस वजह से सिंधे के आदमी दत्ता पहलवान को बहुत मारते हैं और तभी ये बात राहुल को पता लग जाती है, जिस वजह से वह भागा भागा सिंधे के वहां आता है और कहता है कि जिस पैसे की अकड़ तुम दिखा रहे हो मत भूलो ये जमीन कभी हमारी हुआ करती थी। इस पर सिंधे यह बोलता है कि मैंने ये जमीन पैसे देकर खरीदी है तो अब ये मेरी जमीन है। अगले दिन राहुल जब घर आता है तो उसे यह पता चलता है कि सिंधे ने उसके बाप को काम से निकाल दिया है क्योंकि उसने अपने जमीन में पैदा हुई सब्जी तोड़ने की कोशिश करी है, इसलिए उस पर झूठा चोरी का आरोप लगाकर काम से निकाल दिया। इस वजह से वो अब इस गांव को छोड़कर हमेशा के लिए पूना जा रहे होते हैं मार्केट यार्ड में हमाली करने। अगले दिन जब राहुल और उसका पूरा परिवार गांव छोड़कर जा रहा होता है कि तभी राहुल का दोस्त गन्या भी उसके पीछे पीछे भागा आता है और ट्रक में बैठ जाता है। गांव छोड़ने से पहले राहुल शिंदे के घर जाता है और उसे यह वार्निंग देता है कि एक दिन वो वापस आएगा और उससे अपनी सारी जमीन छुड़वा कर रहेगा, जो जमीन उसने उसके बाप से कौड़ियों के भाव में खरीदी है। नेक्स्ट सीन में हमें इंस्पेक्टर राजवीर को दिखाया जाता है जो कि खाना खा रहे होते हैं कि तभी उनके फोन पे एक वीडियो आता है जहां पे एक लड़की का रेप करके मर्डर कर दिया गया होता है। ये देख करके इंस्पेक्टर राजवीर मौके पर पहुंचते हैं, पर वहां पे उपस्थित कोई एक आदमी भी अपना मुंह नहीं खोलता कि आखिर ये सब किसने किया है। बड़ी देर बाद एक अंकल सामने आकर यह बताते हैं कि ये सारा काम यहाँ के एमएलए के बेटे का है और ये उसने पहली बार नहीं किया है, बल्कि इससे पहले भी वो ऐसा कर रखा है। ये सुनकर के इंस्पेक्टर राजवीर उस एमएलए के लड़के को पकड़ करके पब्लिक के सामने लाता है और पूछता है कि अब तो इसके खिलाफ कोर्ट में गवाही दोगे ना। दरअसल एमएलए का लड़का होने की वजह से वहां के स्थानीय लोग उसके खिलाफ मुंह खोलने से डरते थे। अगले सीन में हमें मंदा को दिखाया जाता है जो कि मार्केट यार्ड में चाय बेचा करती थी, जहां राहुल हमाली का काम किया करता था। राहुल को मंदा पसंद थी, इस वजह से वो अक्सर मार्केट यार्ड में मंदा को देखा करता था। एक दिन राहुल मंदा के वहां चाय पीने जाता है, जहां पे मंदा उसे यह बताती है कि स्पेशल चाय तीन रुपए की है और कटिंग एक रुपए की। ये सुनने के बाद राहुल उसे तीन रुपए दे करके एक स्पेशल चाय मांगता है और अब जब मंदा उसे चाय दे रही होती है तब राहुल उससे यह बोलता है कि आखिर क्या गारंटी है कि ये चाय स्पेशल है और अगर ये चाय तू जूठा करके दे तो मैं मानूं भी कि ये चाय स्पेशल है। इस पर मंदा उस पर गुस्सा हो जाती है। रात में काम खत्म करने के बाद सारे हमाली लाइन में खड़े होकर के कॉर्पोरेटर साल्वी के आदमियों को हफ्ता दे रहे होते हैं कि तभी वहां मंदा का बाप आ जाता है जिसके पास हफ्ता देने के लिए पैसे नहीं होते। ये देख करके वहां मौजूद कॉर्पोरेटर साल्वी के आदमी उसे मारना स्टार्ट कर देते हैं। अपने पापा को पिटता देख करके मंदा उन्हें बचाने जाती है। इस पर कॉर्पोरेटर साल्वी के आदमी उसे भी मारना स्टार्ट कर देते हैं। मंदा को पिटता देख राहुल अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाता और वो कॉर्पोरेटर साल्वी के आदमियों को मारना स्टार्ट कर देता है।
जिस वजह से उसे और गन्या को दो दिन के लिए जेल हो जाती है। जेल में इंस्पेक्टर राजवीर राहुल और गन्या को समझाता है कि वो इस लफड़े में ना पड़े, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी दलदल है जिसमें आदमी एक बार फंस गया तो फंसता ही चला जाएगा। अगले दिन हमें जेल में नान्या भाई को दिखाया जाता है, जो कि Pune का एक बहुत बड़ा डॉन होता है और आज उसकी रिहाई होने वाली होती है कि तभी वहां राहुल और गन्या आ जाते हैं। राहुल और गन्या को जेल में देख करके कॉर्पोरेटर साल्वी के आदमी राहुल को मारना स्टार्ट कर देते हैं, जिस पर राहुल उन्हें बहुत मारता है। राहुल की लड़ाई देख करके नान्या को यह पता लग जाता है कि ये लड़का उसके काम की चीज़ है, जिसके बाद वो राहुल के पास जाता है और उससे बोलता है कि कल तक उसकी बेल हो जाएगी, पर तब तक जेल में कोई लफड़ा नहीं चाहिए। अगली सुबह जेल से रिहा होने के बाद राहुल और गन्या सीधा नान्या भाई के घर जाते हैं, जहां पर राहुल उनसे यह बोलता है कि उसे कॉर्पोरेटर साल्वी का गेम बजाना है, क्योंकि कल रात उसके आदमियों ने मिलकर गन्या का हाथ तोड़ दिया और अभी मुझे भी उसका हाथ तोड़ना मांगता है। जिसके बाद से वह उस क्लब में जाता है जहां पे कॉर्पोरेटर साल्वी अपने कुछ आदमियों के साथ बैठ करके डांस देख रहा होता है। डांस खत्म होने के बाद राहुल कॉर्पोरेटर साल्वी और उसके आदमियों को मारना स्टार्ट कर देता है कि तभी गलती से एक शीशे का टुकड़ा कॉर्पोरेटर साल्वी के गर्दन में घुस जाता है, जिस वजह से उसकी ऑन the spot मौत हो जाती है। और एक बार फिर राहुल और गन्या को जेल के अंदर दिखाया जाता है, जहां पे उनकी बेल करवाने खुद एमएलए और नान्या भाई आए होते हैं। बेल हो जाने के बाद राहुल सीधा अपने पापा से मिलने मार्केट यार्ड जाता है, जहां पे वो उनसे उसके घर में आकर रहने को बोलता है, जिस पर दत्ता पहलवान राहुल को यह कहकर मना कर देते हैं कि उन्हें मेहनत की रोटी खाना पसंद है, ना कि गलत कामों से कमाए हुए पैसों की रोटी। ये सुनने के बाद राहुल इमोशनल हो जाता है और वहां से जाने लगता है कि तभी वह यह देखता है कि एक बाप अपनी बेटी को खाना खाने के लिए मार रहा होता है। पूछने पर उसे यह पता चलता है कि वो अपनी खेत की सब्जियां यहाँ मार्केट यार्ड में बेचा करते हैं, पर उन्हें यहाँ सब्जियों का उचित भाव नहीं मिलता है। ये सुनने के बाद राहुल पूरे मार्केट में ये अनाउंस कर देता है कि अब से वो उनकी सारी सब्जियां खरीदेगा, जहां पे किसानों को प्रति ट्रक बारह हजार रुपए मिलेंगे। ये खबर सुनते ही वहां मौजूद सारे किसानों में खुशी की लहर दौड़ पड़ती है और वहीं पे हमें मंदा को दिखाया जाता है, जो कि राहुल के द्वारा किए गए अनाउंसमेंट से काफी ज्यादा इंप्रेस हो जाती है। ये देख करके राहुल सीधा मंदा की दुकान पे आता है, जहां इस बार मंदा राहुल को अपनी जूठी चाय पिलाती है। रात में राहुल नान्या भाई के घर जाता है, जहां पे वह उन्हें यह बताता है कि उन्हें प्रति ट्रक चौबीस हजार रुपए का फायदा होगा, इसलिए उसने प्रति ट्रक बारह हजार रुपए में खरीदने का किसानों से वादा कर दिया है। और तभी वहां पिट्टिया और दया आ जाते हैं, जो कि नान्या भाई से यह बताते हैं कि एक पचास एकड़ की प्लॉट है जो कि छुड़वानी है और इस काम के लिए उन्हें छह पेटी मिल रहे हैं, सो क्यों ना यह काम तुम अपने आदमियों से करवा दो और बदले में तीन पेटी तुम्हारी। इस पर नान्या भाई रेडी हो जाते हैं, पर तभी नान्या भाई का वकील उन्हें यह बताता है कि ये वही प्रॉपर्टी है जिसे हम लोगों ने एक बार पहले भी छुड़वाने की कोशिश करी थी, पर हम छुड़वा नहीं पाए। ये सुनते ही नान्या भाई इस काम को करने से मना कर देता है, क्योंकि उस पचास एकड़ की जमीन के कुल छब्बीस लोग मालिक होते हैं और उनमें से एक मास्टर जी हैं जो कि अपनी जमीन किसी कीमत पे भी देने को तैयार नहीं है। ये सब राहुल वहीं बैठकर सुन रहा होता है जिसके बाद से वह नान्या भाई से यह बोलता है कि वो इस काम को करेगा, बट इस काम का पचासी फीसदी पैसा हम रखेंगे और सिर्फ पंद्रह परसेंट पैसा ही पिट्टिया और दया को मिलेगा, क्योंकि ये सारा काम हम कर रहे हैं। जिस पर नान्या भाई रेडी हो जाते हैं। वहां पहुंच करके राहुल जबरदस्ती सारे किसानों का अंगूठा कागज पे लेना स्टार्ट कर देता है कि तभी वहां मास्टर जी आ जाते हैं जो अंगूठा लगाने से साफ मना कर देते हैं और राहुल को मारना स्टार्ट कर देते हैं। दरअसल इन्होंने ही राहुल को बचपन में पढ़ाया होता है और राहुल की बदमाशियों को देख करके उन्होंने राहुल को स्कूल से बाहर निकलवाया होता है। सबके सामने मास्टर जी के हाथों पिटाई खाने की वजह से राहुल को गुस्सा आ जाता है और वो सभी के सामने उन्हें गोली मार देता है और एक बार फिर वह जेल से छूट जाता है। जेल से छूटने के बाद राहुल अपने घर वालों से मिलने जाता है और उन्हें अपने साथ चलने को बोलता है, पर बजाय चलने के वो उन्हें अपने घर से बाहर निकाल देते हैं। अगली सुबह नान्या भाई एमएलए से मिलने उसके घर जाते हैं, जहां पे वह उसे अपने आदमी खापड़े को पार्टी टिकट दिलवाने की बात करते हैं, क्योंकि कॉर्पोरेटर साल्वी के मौत के बाद से वो सीट खाली थी। जिस पर एमएलए नान्या भाई से यह बोलता है कि खापड़े के नाम से पार्टी प्रेसिडेंट नाराज हैं, क्योंकि उस पर ऑलरेडी कई सारे चार्जेस चल रहे हैं, इस वजह से उसे टिकट नहीं मिल सकती है। इस पर नान्या भाई एमएलए से यह बोलते हैं कि अगर तुम्हारी पार्टी टिकट नहीं देगी तो कोई दूसरी पार्टी टिकट देगी और उस पार्टी की टिकट पे हम लड़कर जीत भी जाएंगे। ये सुनने के बाद एमएलए नान्या भाई से यह बोलता है कि खापड़े को पार्टी टिकट मिल जाएगी। ये सुनने के बाद नान्या भाई वहां से चले जाते हैं, पर अब एमएलए को लगने लगता है कि नान्या का गेम बजाना पड़ेगा। अगले दिन नान्या भाई मार्केट यार्ड आकर राहुल को एक कार गिफ्ट करते हैं और बोलते हैं कि उसे आज शाम उसके बर्थडे पार्टी में आना ही होगा। नान्या के वहां से चले जाने के बाद मंदा का बाप राहुल से यह बताता है कि आज तू जिसे नान्या भाई नान्या भाई करके बोल रहा है, कभी यही नान्या भाई तेरी बहन की कनपट्टी पे बंदूक रख करके तेरे बाप से कौड़ियों के भाव में सिंधे के लिए जमीन खरीदी। ये सुनने के बाद राहुल इमोशनल हो जाता है और उसे समझ नहीं आता कि वो क्या करे अभी, कि तभी उसे एमएलए का कॉल आता है और सीन कट हो जाती है। अगले सीन में हमें नान्या भाई का बर्थडे सेलिब्रेट करते हुए दिखाया जाता है, जहां पे इंस्पेक्टर राजवीर और एमएलए भी आए होते हैं, जहां पे राहुल सबके सामने नान्या भाई को मार देता है और उसे ऐसा करता इंस्पेक्टर राजवीर देख लेता है, जिस पर वो उसे गिरफ्तार करके अपने साथ ले जाने को आता है। इस पर राहुल इंस्पेक्टर राजवीर को यह बोलता है कि अगर आज तुम्हारे शरीर पे ये पुलिस की वर्दी नहीं होती तब मैं तुम्हें बताता। जिस पर इंस्पेक्टर राजवीर अपनी पुलिस की वर्दी निकाल करके साइड में रख देता है और उसके बाद से राहुल और राजवीर में एक शानदार फाइट होती है, जहां पे राजवीर राहुल को बहुत मारता है और अंत में उसे गिरफ्तार करके लॉकअप में डाल देता है। कुछ महीने जेल में रहने के बाद राहुल फिर से जेल से छूट जाता है। जेल से छूटने की खबर सुनते ही दया और पिट्टिया राहुल से अपने हिस्से का पैसा मांगने आते हैं, जिस पर राहुल उन्हें छह लाख रुपए देकर के जाने को बोलता है, क्योंकि नान्या के केस में राहुल का बहुत ज्यादा पैसा खर्च हो चुका होता है। और फिर थोड़ी देर बाद मंदा राहुल के घर पे आ जाती है, जहां वो पूरी रात राहुल के साथ होती है। इधर राहुल के छूट जाने के बाद से इंस्पेक्टर राजवीर उदय से यह बोलते हैं कि अब उन्हें दिमाग से खेलना होगा ताकि आपस में ही सारे एक दूसरे को मार करके खत्म हो जाए, क्योंकि अगर अब उन्होंने ऐसा नहीं किया तो वो दिन दूर नहीं जब वापस से पूरे पुणे में क्राइम रेट अपने चरम पे पहुंच जाएगा। अगले दिन रात में राहुल यह देखता है कि एक लड़का बहुत देर से उसके घर के गेट के सामने बैठा पड़ा है, जिस पर वो अपने लोगों से उसे कुछ पैसे देकर वापस जाने को बोलता है।
इस पर वो लड़का राहुल से यह बोलता है कि उसे पैसे नहीं चाहिए, बल्कि उसे तो आपकी तरह बनना है। यह सुनने के बाद राहुल उसे कुछ जवाब नहीं देता है और ऊपर अपने कमरे में चला जाता है। वहां पहुंच करके राहुल को अपनी पास्ट की कुछ मेमोरीज याद आ जाती हैं, जिस पर वो अपने आदमियों से उस लड़के को उसके पास लाने को बोलता है। जिसके बाद राहुल उस लड़के से यह बोलता है कि तुझे मेरे जैसे बनने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा और खूब पढ़ाऊंगा। अगले दिन हमें राहुल को ऑफिस मीटिंग में बैठे दिखाया जाता है, जहां पे शहर के बड़े बड़े बिजनेसमैन मौजूद होते हैं। उनसे राहुल यह बोलता है कि अगर वो उसे चंदा नहीं देंगे तो वो उन्हें काम करने नहीं देगा, जिस पर वहां मौजूद सभी लोग रेडी हो जाते हैं। IT park से निकलने के बाद राहुल सीधा मंदा की दुकान पे चाय पीने के लिए आता है। राहुल को वहां देख करके मंदा का बाप गन्या से यह पूछता है कि आखिर राहुल के पास इतना पैसा है, फिर भी ये चाय पीने यहीं क्यों आता है। इस पर गान्या उसे यह बोलता है कि तुम बहुत जल्द ससुर बनने वाले हो। यह सुनते ही मंदा का बाप गन्या से यह बोलता है कि मैं मंदा का हाथ राहुल के हाथ में देने की बजाय वो मंदा को चलती ट्रेन के सामने फेंकना ज्यादा पसंद करेगा। इस पर गन्या राहुल से यह बोलता है कि मंदा का बाप तेरा और मंदा का रिश्ता कभी नहीं होने देगा। इस पर राहुल गुस्से में आकर मंदा के बाप को मार देता है, जिस पर मंदा भरी समाज में राहुल को तमाचा मार करके यह बोलती है कि अगर अब कभी उसका बाप शादी के लिए हाँ भी बोल देता है तो मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूंगी। और तभी गन्या को एक कॉल आता है जहां उसे यह पता चलता है कि बरखिया मारा गया है। दरअसल बरकिया IT park में पैसा वसूली के लिए गया होता है, जहां उसे पिट्टिया और दया के आदमियों ने मार दिया होता है। जिसके बाद से राहुल और उसके आदमी दया को मारने के लिए उसके घर पे जाते हैं, पर दया वहां से बच निकलता है। और तभी एक पार्टी में इंस्पेक्टर राजवीर एमएलए को राहुल का पोस्टर दिखाकर यह बोलता है कि आपके एमएलए की कुर्सी अब खतरे में है। जिसके बाद एमएलए दया और पिट्टिया को राहुल को मारने की सुपारी दे देता है। इधर राहुल अपने गाँव जाकर के अपनी सारी जमीन सिंधे से वापस ले लेता है, जिसके बाद वो मार्केट यार्ड आकर अपनी जमीन छुड़वाने की खुशी में अपने बाबा को उसके साथ चल के रहने को बोलता है, जिस पर उसका बाबा उसे मना कर देता है। वापस जाते वक्त मंदा उसे यह बताती है कि एक हफ्ते बाद उसकी शादी है, सो शादी में जरूर आना। इस पर राहुल उसे यह बोलता है कि अगर वो जिंदा रहा तो वह जरूर आएगा। और वहीं गणेश विसर्जन वाले दिन एमएलए राजवीर को फोन करके यह बोलता है कि आज वो विसर्जन में कुछ न करे, क्योंकि आज उसके आदमी राहुल और गन्या का गेम बजाने वाले हैं, जिस पर राजवीर भी कुछ न करने को रेडी हो जाता है। पर तभी विसर्जन के टाइम राहुल गन्या को कॉल लगाकर यह बोलता है कि वो विसर्जन में नहीं आ रहा है, जिसके बाद ही दया और पिट्टिया गन्या का गेम बजा देते हैं। ये सब देखने के बाद राजवीर को गुस्सा आ जाता है और वो वहीं मौजूद एमएलए को गोली मार देता है। राहुल के वहां न होने की वजह से दया और पिट्टिया के आदमी उसे मारने उसे घर पहुंच जाते हैं कि तभी वहां राजवीर पहुंच जाता है और राहुल को बचा लेता है। जिसके बाद से राहुल राजवीर से यह बोलता है कि वो खुद सरेंडर करेगा, बट उससे पहले उसे एक दिन का समय चाहिए ताकि वो गन्या का अंतिम संस्कार कर सके और दया और पिट्टिया का गेम बजा सके। और अगले दिन जब राहुल गन्या का अंतिम संस्कार कर रहा होता है कि तभी वहां दया और पिट्टिया अपने आदमियों के साथ पहुंच जाते हैं और उसके आदमियों को मारना स्टार्ट कर देते हैं। अपनी जान को खतरा देख करके राहुल वहां से भागना स्टार्ट कर देता है, जहां वो भागने के दौरान सिद्धार्थ को कॉल लगाकर यह बोलता है कि घर में जितने भी आदमी मौजूद हैं उन सभी को मार्केट यार्ड आने को बोलो। और इधर राहुल के पीछे इतने आदमियों को देख करके दत्ता पहलवान इंस्पेक्टर राजवीर को कॉल लगाकर यह बोलते हैं कि आप राहुल की मदद करो, नहीं तो आज ये लोग राहुल को खत्म कर देंगे। जिसके बाद से राजवीर राहुल के साथ मिलकर के दया और पिट्टिया को मारना स्टार्ट कर देते हैं कि तभी वहां सिद्धार्थ आ जाता है, जो कि सबके सामने राहुल को गोली मार देता है।
दरअसल सिद्धार्थ उसी मास्टर जी का बेटा होता है जिसे राहुल ने 50 एकड़ की जमीन हड़पने के टाइम पे मारा होता है। राहुल के मारने के बाद दया और पिट्टा खुश हो जाते हैं क्योंकि अब राहुल के ना होने की वजह से वो अब Pune के ही नहीं बल्कि पूरे महाराष्ट्र के नए भाई होने वाले हैं। यह सुनते ही राजवीर उन दोनों को गोली मार देता है और ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये मूवी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें ऐसे ही मोटिवेशन मिलती रहे और हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें।